नमस्कार, मैं पिंटू सिंह यादव आप सभी का स्वागत करते हैं Bhojpuri Rimjhim में। दोस्तों, भोजपुरी के ट्रेंडिंग स्टार khesari lal yadav हर दिन कोई ना कोई चीजों को लेकर सुर्खियों में रहते हैं, चाहे वो उनके एल्बम के गाने हों या फिर उनकी फिल्म की शूटिंग हो, चाहे उनका फिल्म का रिलीज डेट हो या फिर वो अपने मंच के कार्यक्रम को लेकर हो, चाहे वो सामाजिक कार्य हो, हर चीजों को लेकर khesari lal yadav आए दिन कहीं ना कहीं सुर्खियों में बने रहते हैं और उनकी चर्चा पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री करती रहती है। लेकिन आज मैं बात करूंगा कि भोजपुरी के ट्रेंडिंग स्टार khesari lal yadav एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। वजह क्या है और किस कारण से khesari lal yadav को इतना ज्यादा सुर्खियों में आना पड़ा है, इसकी मैं पूरी जानकारी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि हमारे चैनल यानी कि Bhojpuri Rimjhim को सब्सक्राइब कर कर जरूर जुड़ जाइए। शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। बात करें तो khesari lal yadav का एक गाना आया था और उस गाने का नाम था अपनी तो जैसे तैसे आपका क्या होगा जनाबे आली। बेसिकली ये गाना जो है बॉलीवुड का है, जो कि अमिताभ बच्चन और अक्षय कुमार की फिल्मों में इस गाने को गाया जा चुका है। लेकिन जिस तरीके से बॉलीवुड के गाने भोजपुरी में डब होने लगे हैं, यानी कि भोजपुरी के रीमेक वर्जन बनाकर रिलीज किए जा रहे हैं, और उन सभी बॉलीवुड गाने को जो कंपनी रीमेक करवा रही है वो saregama हम भोजपुरी है, जिसको टी सीरीज का पार्ट भी कहा जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं बॉलीवुड का हिस्सा है, जिसमें कि बॉलीवुड सॉन्ग्स को भोजपुरी में रीमेक कर कर अलग अलग कलाकारों से गाने गवाए जा रहे हैं, जिसमें khesari lal yadav का भी एक बड़ा नाम शामिल है, जिस गाने का नाम है अपनी तो जैसे तैसे। अपनी तो जैसे तैसे जब गाना रिलीज हुआ था तो इसका क्या तांडव था ये बखूबी आप जानते होंगे, और किस तरीके से शुरुआती दौर में ये तहलका मचाया था गाना ये भी आप बखूबी जानते होंगे। तो जब शुरुआत दौर में इतना ज्यादा तहलका मचाया था तो फिर आने वाले दौर में तहलका क्यों नहीं मचाएगा। और ये लाजमी है कि khesari lal yadav का गाना है तो ऑब्वियसली तहलका मचाएगा। तो khesari lal yadav का जो ये गाना है वो गाने पर तीन हफ्ते में, महज तीन हफ्ते में तैंतीस मिलियन से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं। आप इसी से अंदाजा लगाइए कि तैंतीस मिलियन व्यूज अभी तीन हफ्ते हुए हैं और इतना बड़ा उन्होंने रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया है। बात करें तो इस गाने में शिल्पी राज के साथ khesari lal yadav जो है वो इस गाने को गाए हुए थे। तो वहीं बात करें म्यूजिक की तो म्यूजिक जो है वो आर्या शर्मा ने इसका म्यूजिक दिया था। तो वहीं लिरिक्स की बात करें तो विजय चौहान जो है वो इसके लिरिक्स राइटर थे, जो कि काफी ज्यादा रातों रातें सुर्खियां में आ गए थे। तो ये गाना पर तीन हफ्ते में तैंतीस मिलियन व्यूज क्रॉस करने वाला मुझे लगता है कि khesari lal yadav का पहला गाना बन आ, हम भोजपुरी पर यह पहला गाना हो गया है कि इतना ज्यादा व्यूज इतने कम समय में गेन किया है, जिसको लेकर saregama हम भोजपुरी के फेसबुक पर एक पोस्ट शेयर किया गया है, जिसमें khesari lal yadav को काफी बड़ा और काफी ज्यादा टैलेंटेड और काफी ज्यादा बड़ा स्टार बताया गया है और बहुत खूबसूरत बात है। और वैसे भी khesari lal yadav तो बड़े कलाकार हैं ही, लेकिन कहीं ना कहीं एक चैनल के द्वारा इतनी बड़ी बात लिखी जाना एक भोजपुरी इंडस्ट्री के कलाकार के लिए बहुत बड़ी बात होती है। दरअसल आप हमारे पोस्ट में देख पा रहे होंगे कि फेसबुक पर khesari lal yadav के इस गाने को पोस्ट करते हुए एक पोस्ट लिखा गया है कि जब आ जाऊं, जी हां, जब आ जाऊं आमने सामने कोई और ना दिखे, जब आ जाऊं आमने सामने कोई और ना दिखे, तब समझना शेर हो तुम, इसे कहते हैं असली स्वैग। यानी कि khesari lal yadav के इस गाने को लेकर इतना बढ़िया तरीके से इतना बढ़िया लाइन लिख लेना, ये khesari lal yadav के लिए बहुत बड़ी बात है और उनके समर्थकों के लिए, उनके फैंस के लिए एक बहुत बड़ी बात है। बाकी आपने ये गाना सुना होगा तो कैसा लगा? बाकी इस स्वैग को जिस तरीके से एक लाइन में एक शायरी के अंदाज में दर्शाया गया है, ये आपको कैसा लगा, ये भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बाकी जानकारी पसंद आई तो फिर लाइक कमेंट शेयर कीजिए और चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब कर कर जरूर जुड़िए। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर जाकर पिंटू सिंह यादव सर्च कर कर जरूर जुड़िए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।